Welcome to online school India for library science. सबसे पहले आपका इस LIBRARY SCIENCE का सबसे बड़ा platform online school India for library science में आपका जोरदार स्वागत है। मैं सुमेर सिंह कछावा, ठीक है ना, मैं सुमेर सिंह कछावा आपका दोस्त जो आज है library science unit one foundation of library science का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आज जो है आपको पढ़ाने जा रहा हूं, जिसमें से 101% एवरी कंपटीशन, हर कंपटीशन, चाहे वो केवीएस हो, चाहे वो एनवीएस हो, चाहे वो नेट हो, यूजीसी नेट हो, सेट का एग्जाम हो, कोई भी आरएसएम एसएसबी का हो, बिहार लाइब्रेरियन का हो, डीएसएसबी का हो, कोई भी एग्जाम हो, चाहे एम्स लाइब्रेरियन का हो, हर एग्जाम के अंदर इस टॉपिक में से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। क्योंकि आपको पता है कि जो लाइब्रेरी की जो शुरुआत है सबसे पहले अमेरिका में हुई थी, ठीक है ना। अमेरिका में जो है लाइब्रेरी का शहर कह सकते हैं, ठीक है ना। तो वहां पर जो है लाइब्रेरी के बारे में, लाइब्रेरी के डेवलपमेंट के बारे में एक सबसे बड़ा एसोसिएशन सबसे पहले बना था, सबसे बड़ा एसोसिएशन, एसोसिएशन का मतलब होता है संघ, बहुत बड़ा संघ बना था। जैसे इंडिया का है इंडियन लाइब्रेरी एसोसिएशन, उसी तरीके से सबसे बड़ा एसोसिएशन बना था american लाइब्रेरी एसोसिएशन, जैसे हम क्या कहते हैं, एएलए कहते हैं। क्या कहते हैं भाई हम, एएलए कहते हैं। देखो दोस्तों, मैं आपको इस टॉपिक का हर एक इतनी अच्छी तरीके से एक एक पॉइंट आपको बता रहा हूं ताकि आपको परीक्षा में कैसा भी सवाल एल, एएलए से बने उसके बाद एक भी सवाल बाहर नहीं जाएगा। और उसके साथ साथ इस टॉपिक से जुड़े करंट अफेयर भी जो है, जो भी प्रेजेंट प्रेसिडेंट है, पास्ट प्रेसिडेंट है, फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था एएलए का, सारी चीजें मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो आप सबसे निवेदन है कि आप हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और, और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि LIBRARY SCIENCE से संबंधित और भी अगर आपको मटेरियल चाहिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर, यूजीसी नेट के क्वेश्चन आंसर, यूजीसी नेट के क्वेश्चन आंसर हो, चाहे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर हो, चाहे, अ, वीएमओ की जो है किताबें हो, चाहे टंडन यूनिवर्सिटी की किताबें हो, चाहे इग्नू का मटेरियल हो, ऑब्जेक्टिव हिंदी मीडियम के, इंग्लिश मीडियम के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर हो, कुछ भी आपको LIBRARY SCIENCE से संबंधित मटेरियल चाहिए तो आप जो है ऑनलाइन स्कूल इंडिया जो ऐप है उसको डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद उसमें स्टोर में जाइए, स्टोर में जाकर LIBRARY SCIENCE पे जब आप जाओगे तो एक रुपये जो है आपका इंटरनेट चार्ज कटेगा और उसके बाद फिर आप जो फ्री में LIBRARY SCIENCE से जो है सारे मटेरियल को आप अपने ऐप में देख सकते हैं।
ठीक है? और और भी अन्य जानकारी के लिए जो भी आपको और कुछ हेल्प चाहिए तो मेरे फ़ोन नंबर आपको पता ही है, इसके लिंक में दिए हुए हैं। आप हमारे फेसबुक पेज से जुड़िए O S I for library science आप हमारे Telegram से जुड़िए O S I for library science से। आप जो है मेरे Whatsapp Number भी दिए हुए हैं, nine seven eight four three double five eight four two. तो आप में से जो व्हाट्सएप में भी आपसे कोई प्रॉब्लम है या कोई भी गाइडेंस ज़रूरत है तो ज़रूर जो है आप मेरे से कांटेक्ट कीजिए ताकि मैं आपको आने वाली वैकेंसी के लिए जो है मैं आपको क्या गाइड कर सकता हूँ। और आप सबके लिए एक अच्छी न्यूज़ है कि राजस्थान के अंदर आने वाले समय में 400 पोस्ट सेकंड ग्रेड की आने वाली है और 400 करीब जो है थर्ड ग्रेड की पोस्ट भी आने वाली है। ये बिल्कुल बजट से पहले आने की बात बताई जा रही है। कल ही मुझे पता चला था कि भाई 800 पोस्ट 400 सेकंड ग्रेड और 400 थर्ड ग्रेड की पोस्टें आने वाली हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है केवीएस की वैकेंसी अभी ट्रांसफ़र चल रहे हैं। ट्रांसफ़र चलने की वजह से बहुत जगह जो है खाली हो गई है पोस्ट, कुछ लोग रिटायरमेंट हो चुके हैं क्योंकि 18 के बाद अभी तीन साल तक वापस केवीएस में वैकेंसी नहीं आई तो तीन साल में बहुत ज़्यादा लाइब्रेरियन रिटायर हो चुके हैं। तो इसलिए बहुत बड़ी वैकेंसी कम से कम ढाई सौ पोस्टें केंद्रीय विद्यालय के अंदर आने वाली हैं। तो आपसे निवेदन है आप अपनी पढ़ाई जारी रखें और O S I for library science को सपोर्ट करते रहे ताकि मैं आपको अच्छे से अच्छे टॉपिक पढ़ाऊं और आपको जो हर चीज़ आसानी से एक ही जगह पर मिल जाए ताकि आपको दूसरी जगह देखने की जरूरत नहीं पड़े। तो शुरू करते हैं भाई, आज हम टॉपिक शुरू करते हैं A L A. A L A का मतलब होता है American library association. तो लाइब्रेरी को डेवलपमेंट करने के लिए ऑल ओवर दुनिया में, ऑल ओवर वर्ल्ड में, दुनिया में सबसे पहले संघ बना था जिसका नाम था अमेरिकन पुस्तकालय संघ बना था, जो सबसे पुराना भी था और सबसे बड़ा संघ था। उसके बाद में फिर सब जगह अलग-अलग जगह जो है संघ बनाए गए थे। ठीक है, एएलए American library जो है एसोसिएशन है, ये विश्व का सबसे बड़ा और सबसे पुराना पुस्तकालय संघ है। सवाल बन सकता है इंपॉर्टेंट कि which is the largest association and the oldest association, सबसे बड़ा और सबसे पुराना संघ कौन सा है भाई? एएलए है। और सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है भाई आपके सामने कि एएलए की स्थापना कब हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि कई बार क्या होता है, क्योंकि सबसे पुराना संघ है एएलए, इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ छिहत्तर, एटीन सेवेंटी सिक्स। लेकिन कई बार डेट भी पूछ लेते हैं, तो अगर डेट पूछ ले तो आपको ध्यान रखना है सिक्स अक्टूबर, छह अक्टूबर अठारह सौ छिहत्तर की स्थापना हुई थी एएलए की। और इसका जो हेडक्वार्टर, इसका जो मुख्यालय कहां पर है भाई? Chicago, USA, United States of America.
तो अमेरिका के अंदर शिकागो शहर के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। मुख्यालय का मतलब होता है एच क्यू हेडक्वार्टर और स्थापना का मतलब होता है एस्टेब्लिश्ड, ठीक है ना। एएलए की स्थापना, एएलए का एस्टेब्लिशमेंट 6 अक्टूबर अठारह सौ छिहत्तर को हुआ था और इसके हेडक्वार्टर कहाँ है भाई? अमेरिका में शिकागो शहर में है। और प्रथम सचिव, द फर्स्ट सेक्रेटरी, एएलए का जो पहला जो सेक्रेटरी कौन था भाई? आपको पता होना चाहिए, मेलविल डीवे था। कौन था भाई? मेलविल डीवे साहब था, जिन्होंने डीडीसी जो क्लासिफिकेशन स्कीम है उसका आविष्कार किया था, मेलविन डीवे, ठीक है ना, जो उस समय एएलए के प्रथम या फर्स्ट सेक्रेटरी, प्रथम सचिव थे। अब एएलए के द्वारा एक कार्यक्रम शुरू किया था स्कूल लाइब्रेरी मंथ, ठीक है ना, जिसका पहला क्या, पहले क्या नाम था? जिसका पहला नाम था स्कूल लाइब्रेरी मीडिया नाम था इसका पहला, ठीक है ना। स्कूल लाइब्रेरी मंथ का पहला क्या नाम, पहले क्या नाम था? स्कूल लाइब्रेरी मीडिया था, जिसकी स्थापना या जिसको शुरू किया गया था उन्नीस सौ पिचासी में, लेकिन लगभग 2010-11 के बाद इसका नाम चेंज करके क्या रख दिया था? स्कूल लाइब्रेरी मंथ नाम, मंथ के नाम से ये जाना जाता है, ठीक है ना। पहले इसका नाम स्कूल लाइब्रेरी मीडिया था, लेकिन थोड़े समय पहले इसका नाम चेंज करके स्कूल लाइब्रेरी मंथ कर दिया गया। ये कार्यक्रम उन्नीस सौ पिचासी से शुरू हुआ था और ये कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया था? एएलए के द्वारा शुरू किया गया था। सबसे इंपॉर्टेंट आदर्श वाक्य या टैग लाइन भी कह सकते हैं इसका, पूछ सकते हैं the best reading for the largest number at the least cost. ये ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये टैगलाइन किस एसोसिएशन के द्वारा दी गई है, the best reading for the largest number at the least cost. ये टैगलाइन जो है किसके द्वारा दी गई है? एएलए के द्वारा दी गई है। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अब हम बात करते हैं कि एक उन्होंने एक library bill of rights, library bill of rights का मतलब पुस्तकालय अधिकारों का विधायक, विधेयक, पुस्तकालय हिंदी होता है इसका अधिकारों का बिल, बिल का मतलब होता है विधेयक, ठीक है ना। एएलए के द्वारा जो है एक लाइब्रेरी बिल ऑफ राइट्स का जो एक बिल जो इन्होंने निकाला था, ये किससे संबंधित है भाई? एएलए से संबंधित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ सकते हैं लाइब्रेरी बिल ऑफ राइट्स किससे संबंधित, option ALA, ILA, CILIP, SLA. तो आपको ध्यान रखना लाइब्रेरी बिल ऑफ राइट्स जिसको हिंदी में कहते हैं पुस्तकालय अधिकारों का विधेयक, ठीक है ना, ये एएलए से संबंधित है। और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा, ध्यान रखना कि एएलए ने जो है छह कार्य, फंक्शन का मतलब होता है कार्य, रेफरेंस सर्विस, रेफरेंस सर्विस का मतलब होता है संदर्भ सेवा, ठीक है ना। एएलए के द्वारा संदर्भ सेवा के छह कार्य बताए गए थे। सवाल आ सकता है कि संदर्भ सेवा के छह कार्य किसने बताए थे? तो एएलए के द्वारा संदर्भ सेवा के छह कार्य बताए थे। पहला कार्य है सुपरविजन फ़ंक्शन, दूसरा है इंफॉर्मेशन फ़ंक्शन, तीसरा है जो है गाइड फ़ंक्शन, चौथा है द इंस्ट्रक्शन फ़ंक्शन, पांचवा है बिब्लियोग्राफी फ़ंक्शन, छठा है अप्रेजल फ़ंक्शन और सातवां है, ठीक है ना, छह। तो छह जो है आपके ये क्या है भाई, ध्यान रखना, फ़ंक्शन है रेफरेंस सर्विसेज के। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों। वहाँ पर एक तो सवाल बनेगा कि भाई एएल ने, सॉरी एएलए ने रेफरेंस सर्विस के कितने फ़ंक्शन बताए कि छह फ़ंक्शन बताए। तो छह फ़ंक्शन आपको याद होना चाहिए। तो वहाँ परीक्षा में पूछ लेते हैं इनमें से कौन सा फ़ंक्शन नहीं है, तो तीन ये दे देंगे, कोई चौथा दूसरा दे देंगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद office for the intellectual freedom is a unit of ALA, ठीक है ना। एक ऑफ़िस फॉर इंटेलेक्चुअल फ्रीडम जो है, और ये यूनिट किसका है? ऑफ़िस फॉर इंटेलेक्चुअल फ्रीडम जो यूनिट है ये किसका माना जाता है भाई? एएलए का माना जाता है। ऐसा सवाल आ सकता है कि ऑफ़िस फॉर इंटेलेक्चुअल फ्रीडम जो किसका यूनिट है? एएलए के द्वारा हो गया। और वेरी इंपॉर्टेंट सवाल ध्यान रखना, केवीएस में पूछा जा सकता है कि प्रेजेंट प्रेसिडेंट एएलए का प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है? Julius C Jefferson. Julius C Jefferson नाम का जो व्यक्ति है ये एएलए का वर्तमान अध्यक्ष। प्रेजेंट का मतलब क्या होता है? वर्तमान प्रेसिडेंट का मतलब क्या होता है? अध्यक्ष। वर्तमान अध्यक्ष कौन है भाई? जूलियस सी जेफरसन। और पहला अध्यक्ष, सबसे पहले एएल की स्थापना हुई थी अठारह सौ छिहत्तर में जब स्थापना हुई थी उस समय जो अध्यक्ष कौन थे? प्रथम प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जस्टिन विंसर थे, ध्यान रखना। लेकिन मेलविन डीवे क्या थे? सचिव थे, ध्यान रखना, कंफ्यूजन नहीं होना। एएलए के प्रथम सचिव कौन थे? मेलविन डीवे थे। एएलए के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जस्टिन विंसर थे। और वर्तमान में एएलए के जो प्रेसिडेंट कौन है भाई? जूलियस सी जेफरन थे। कौन थे भाई? जूलियन सी जेफरन थे। अब आगे देखिए, the publication of ALA. ALA के कौन कौन से प्रकाशन है? तो पहला ध्यान रखना, एक पहला है अमेरिकन लाइब्रेरी जो मंथली है, इसकी अवधि क्या होती है? मंथली है। दूसरा जो है वाशिंगटन न्यूज़पेपर है। तीसरा एएलए ईयर बुक है। चौथा ALA award and notable seals है। अमेरिकन लाइब्रेरी मैगजीन है। ALA store and library technology project report, ये हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है।
कि लाइब्रेरी टेक्नोलॉजी रिपोर्ट या प्रोजेक्ट रिपोर्ट ये किसका पब्लिकेशन है? तो ये एएलए का पब्लिकेशन है। ये हर बार कई एग्ज़ाम में पूछा गया था। रट लेना आप, ध्यान रखना। बाकी सब में तो एल एल लगेगा तो आप पहचान लोगे, लेकिन लाइब्रेरी टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट रिपोर्ट ये ध्यान रखना एएलए का क्या है भाई, पब्लिकेशन है। ये इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना। अब हम बात करते हैं कि एक प्रोग्राम चलाया था एएल ने। एएलए ने आस्क लाइब्रेरी एनीथिंग, लाइब्रेरी से कुछ भी पूछो, तो ये प्रोग्राम किसका है भाई? एएलए के द्वारा है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है भाई, रट लेना। आस्क लाइब्रेरी एनीथिंग, लाइब्रेरी से कुछ पूछो, कुछ भी पूछो, ये प्रोग्राम एएलए का है। स्कूल लाइब्रेरी मंथ जो है उन्नीस में शुरू हुआ था, किसके द्वारा भाई? एएल के द्वारा शुरू हुआ था। और सबसे इंपॉर्टेंट ये भी है कि एक Margaret Mann award, Margaret Mann award जो है किसके द्वारा दिया जाता है भाई? गिवन बाय एएलए। ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि मार्गरेट मान अवार्ड जो है एएलए के द्वारा दिया जाता है किस क्षेत्र में? ध्यान रखना, ये अवार्ड जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है? Achievement in cataloguing and classification. Classification और कैटलॉगिंग के अचीवमेंट में ये अवार्ड दिया जाता है। यहाँ दो सवाल बन गए इंपॉर्टेंट। पहला सवाल बनेगा कि मार्गरेट मान अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है? एएलए के द्वारा। कौन से क्षेत्र में ये अवार्ड दिया जाता है? तो क्षेत्र ध्यान रखना, achievement in cataloguing and classification क्षेत्र में दिया जाता है। National friends of libraries week award, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। National friends of libraries week and award जो है ये किसके द्वारा दिया जाता है भाई? एएलए के द्वारा दिया जाता है। और पीएलए पब्लिक लाइब्रेरी एसोसिएशन जो क्या है भाई? एएलए का एक अनुभाग है। अनुभाग का मतलब होता है सेक्शन। पीएलए जो है पब्लिक लाइब्रेरी एसोसिएशन जो एक सेक्शन है, एएलए का ही सेक्शन है, जिसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, तो मेरे जो जो मेरे खास दोस्तों, मेरे प्रिय दोस्तों, जो आज हमने एएलए के बारे में पढ़ा था, एएलए में जितने भी क्वेश्चन बनते हैं जो परीक्षा में आने योग्य है, मैंने सारे आपको बता दिए। जो भी मेरे दोस्त जो हैं इस टॉपिक का पीडीएफ लेना चाहता है तो आप हमारे Telegram से जुड़िए, ठीक है ना। और नीचे दिए गए जो है लिंक में, प्लेलिस्ट में लिंक दिया हुआ है, वहां पर जो है हमारे Telegram का लिंक है, उसमें जुड़िए आप, ताकि जो है इस चैप्टर का जो आपको जो पीडीएफ मिल जाए। हम अगले वीडियो के अंदर एक नया टॉपिक जो है शुरू करने वाले हैं। आप सबसे निवेदन है कि आप जल्द से जल्द जाकर online school India app download कीजिए और उसमें जो फ्री मटेरियल आपको दिया जा रहा है उसको आप जो है एंजॉय कीजिए और पढ़िए, और आने वाले वैकेंसी में आपका बहुत काम आएगा। ये मेरे Whatsapp Number है, ठीक है ना, जो अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ विचार विमर्श करना चाहते हैं मेरे साथ, ये मेरे व्हाट्सएप नंबर है, आप कर सकते हैं। हम अगले ही वीडियो में जो है एक नए टॉपिक के साथ मिलने वाले हैं। तब तक जो है आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से सब्सक्राइब करवाइए ताकि आपको हर जो नया कोई ना कोई टॉपिक आपको सीखने को मिलेगा। ठीक है, thank you very much.